शिवजी भाँग पीते थे हम भी पीते।
शिव जी ने तो हलाल जहर पिया, भला एक बूंद पी के दिखाओ। ये सब कोई जानता है कि नहीं? समुद्र मंथन में जो पहला हलाहल विष निकला, भगवान शिव ने पिया। तो आप व्यवहार करो, शिव जी कोबरा को गले में डाले तो एक बार कटवा के दिखाओ। शिव जी ने गंगा जी धारण किया, एक बाल्टी पानी धारण करो। शिव जी ने गंगा जी धारण किया, एक बार। शिव जी कभी भाँग नहीं खाते। मंत्रों के द्वारा विजया शब्द से उनका अभिषेक किया जाता है, अभिषेक किया जाता है। शिव जी के ऊपर जहर का फल चढ़ता है, धतूरा का। शिव जी के ऊपर अकौड़ा का फूल चढ़ता है, चढ़ता है ना, खा लो जहर है, हला हल जहर खा के तो दिखाओ। धतूरा का माला चढ़ता है विश्वनाथ जी का, वो पहले बैच में आए थे, वो लाते हैं कभी कभी पूरा धतूर का माला।
एग्ज़ाम्पल बना लिया महाराज।
या एग्ज़ाम्पल तो किसी का भी आप दे सकते हो। आप कभी देखा है लोग कहते हैं भगवान शंकर चिलम, ऐसा कहीं लिखा है? अरे ये सब अपने मन के विलास हैं, वो जगत की रक्षा के लिए हलाहल विष पिया, समझ रहे ना। और भगवान शिव जो है वो शिव ही है, उनके जैसा कोई त्रिभुवन में नहीं है। वासुकी नाग का यज्ञोपवीत पहने हुए हैं, भयंकर फणधारी विषधर उनका माला है, और गंगा जी जटाओं में है। ऐसे ऐसा परिवार देखा है? देखो शिव जी का वाहन नंदी और भगवती का वाहन बबर शेर, एक मिनट में नंदी को खा जाए, लेकिन दोनों चैन से रहते हैं, नहीं रहते। अच्छा अब और आगे बढ़ो, कार्तिकेय जी का वाहन मयूर है, मयूर है ना, भगवान शंकर के गले में सांप, मोर सांप का बहुत बड़ा है, आहार करता है। अच्छा सांप का आहार, गणेश जी का वाहन चूहा है ना, कहीं झगड़ा देखा? बिल्कुल शांति से पूरा। अरे शिव की क्षमता कोई कर सकता है, शिव तो शिव है। व्यसन करने में शिव को मत ला यार, ये भगवान शंकर नशा कर, अरे यार वो तो परमात्मा है यार, वो तो महादेव, देवाधिदेव महादेव है। नहीं ऐसा नहीं है। और सब देखो, और फिर जाते जाते एक और बात करें, जैसे होली है ना, तो लोग होली में कहते हैं कि साल भर तो नहीं पीते लेकिन होली में पी, ऐसे। <laughs> हाँ, तो ये होली पीने के लिए नहीं है, ये उत्साह मंगल है। देखो लोक में होली त्योहार क्यों मनाया जाता है, आप जानते हो क्यों मनाया जाता है? परम भक्तराज प्रहलाद जी का उत्सव है ये। जब हिरण्यकश्यप की बहन होलिका ने देखा कि प्रहलाद जी किसी भी तरह से मर नहीं रहे और मेरा भाई निराश हो रहा है, तो उन्होंने हिरण्यकश्यप से कहा, भैया मैंने अग्नि की साधना करके एक शीतल पट प्राप्त किया है कि घोर अग्नि की ज्वाला में मैं बैठ जाऊँगी, मेरा रोम नहीं झुलसेगा और ये जलकर भस्म हो जाएगा, आपको चिंता नहीं करनी। तो ढेर सारी लकड़ियों का एक पहाड़ बनाया गया और उसमें गुफा जैसे में प्रहलाद जी को लेके बैठ गई। वो अग्नि को सिद्ध की हुई थी, पीत जो वस्त्र था ऐसे ओढ़ ले तो अग्नि छुएगी नहीं और प्रहलाद जी भस्म हो जाएँगे, ऐसा पक्का इरादा। आग लगी तो ताकर दूत अनल जय सिरजा, जरा नसो ते कारण गिरजा। भगवान ने ही तो दायिका शक्ति अग्नि को दी है। तो ऐसी हवा चली कि वो संभाल ही नहीं पाई, प्रहलाद जी को पकड़े थी। पीत पट जो था अग्निपट शीतल, वो प्रहलाद जी के ऊपर आ गया और ज्वाला ऐसी बड़ी कि जलकर भस्म हो गई। होलिका जिसको प्रहलाद जी का बाल बाका ने, और सुबह जो कुछ प्रहलाद जी के पक्ष के भक्त थे, कुछ दुष्ट भी थे, दोनों देखने के लिए कि देखें अब तो राख ही मिलेगी। तो वहाँ देखा सब राख था, प्रहलाद जी शांत भाव से नाम कीर्तन कर रहे हैं। तो सबने परिक्रमा की, आज भी की जाती है, होली की पूजा की और तिलक लगाया और वहीं कीर्तन किया। ये कीर्तन का उत्सव, आनंद उत्सव मनाया जाता है भक्त प्रहलाद। तो अब दुष्ट आनंद कैसे मनाएँगे? शराब पी के नाली में। और और भक्त कैसे बनाएँगे? गुजिया और बड़ी रसगुल्ला खा करके खूब नाम कीर्तन, पद कीर्तन, और एक दूसरे को रंग लगाना, गले लगाना। और दुष्ट कैसे लगाते हैं? हाँ दुष्ट लोग शराब पीते, नाली के और ऐसी गंदी गंदी चीज़ें नहीं, वो कोयला मुँह में लगा ऐसे, ऐसी होली नहीं खेलनी चाहिए। वो हिरण्यकश्यप के पक्ष के लोग होते हैं। हाँ प्रहलाद जी के पक्ष के परस्पर लगा के चरण छू के एक दूसरे के घरों में जाते हैं, पदगायन करते, होली के लिए करते। तो हमारी सबसे प्रार्थना है कि गंदी होली मत खेलना, कोई नशा मत करना, शराबाज, खूब अच्छे अच्छे पदार्थ बनाओ, खाओ पियो और एक दूसरे को रंग लगाओ, होली उत्सव मनाओ। लेकिन ऐसे गंदी बात, ऐसे गंदे लोगों का संग कि होली के पर्व पर हम सबसे प्रार्थना करते हैं कि कोई भी व्यसन किसी तरह का ना किया जाए। ये मांगलिक भक्त उत्सव है। भक्तराज प्रहलाद जी के उत्सव में हम ये होली का उत्सव मनाते हैं। इसका रहस्य है भक्तराज प्रहलाद का उत्सव। जैसे हम दीपावली मनाते हैं तो भगवान श्री राम जी विजय प्राप्त करके रावण से अयोध्या में आए पधारे, तो दीपावली मनी ना, तो हमारे हर त्योहार का भगवान से संबंध है। भारतीय संस्कृति का जो त्योहार है वो भगवान से संबंध रखता है। तो भगवान से संबंधित त्योहार में मैं राक्षसों वाली बातें क्यों करे? ये राक्षसी बातें, शराब पीना, एक दूसरे को मारना पीटना, गाली, ए आँसू नहीं, घबराना नहीं, नहीं नहीं, हमने प्रभु से प्यार किया है तो प्यारे का ही साम्राज्य है और उसका हर विधान हमारे लिए सर आंखों पे है। हमको उसका विरोध नहीं करना, उसको सहना है। वो देखना चाहता है इस परिस्थिति में तुम कैसे मुस्कुराओगे, तो हमें सहना है। बिल्कुल ऐसे कमजोर मत बनो कि कोई कुछ कह दे तुम रो दो, थोड़ी सी हानि हो गई तुम रो दो। नहीं, तुम ऐसे मालिक के जो भ्रकुटी विलास सृष्टि लय हुई, इतने में से निमेष कहते हैं, निमेष में अनंत ब्रह्मांडों का सृजन कर देता है। वो जब चाहेगा तो निहाल कर देगा, जैसे वो चाहे हमें वैसे रहना है। अब तो क्या दुख होगा, क्या दुख होगा? मतलब समझ हमारी थोड़ी ठीक हो जाए तो हम निराश क्यों हो कि ऐसी परिस्थिति है? अरे परिस्थिति बदलने में देर लगती है क्या? आज खाने को नहीं, कल भंडारा शुरू हो जाएगा। उसको, उसका खेल ऐसा है, ऐसा ही है, ऐसा ही है।
तो गुरु जी का प्रवचन कैसा लगा प्रिय दोस्तों? आप ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रवचन सुनने के लिए इस वीडियो को ज़रूर से लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आगे देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करते रहिएगा। Thank you, thanks for watching my video.